नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपके लिए Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar Anm 10709 भर्ती का काउंसलिंग प्रक्रिया कब से शुरू की जाएगी और Bihar Anm 10709 भर्ती की ज्वाइनिंग कब तक पूरी कर ली जाएगी। दोस्तों अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया केवल मेरिट के ही आधार पर हो है, इसलिए Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया का काउंसलिंग का सभी छात्र बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। कुछ छात्र लगातार ये सवाल कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी। तो ऐसे छात्रों को हम बताना चाहते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाएगी वो मई माह में शुरू की जा सकती है, क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग एवं ज्वाइनिंग प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कराने के लिए सीएम नीतीश कुमार ने सभी अधिकारियों का निर्देश दे दिया है और सभी अधिकारी अब भर्ती को पूरा कराने के लिए लग गए। मतलब साफ है दोस्तों कि Bihar Anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जा सकती है वो मई माह में शुरू की जाएगी। उसके बाद प्रथम चरण के अभ्यर्थियों का काउंसलिंग किया जाएगा। काउंसलिंग पूरा होने के बाद द्वितीय चरण के अभ्यर्थियों का काउंसलिंग किया जाएगा और फिर फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। मतलब दोस्तों जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया हर हाल में पूरी कर ली जाएगी वो लगभग जुलाई माह में पूरी की जा सकती है और जुलाई माह में पूरी होने के बाद सभी अभ्यर्थियों का नियुक्ति पत्र वितरण कर दिया जाएगा। आइए जानते हैं Bihar Anm 10709 भर्ती में कितने अभ्यर्थी की ज्वाइनिंग कितने नंबर तक होगी। <clears throat> सबसे पहले बात करें समान वर्ग के लिए, तो समान वर्ग के लिए जो नंबर निर्धारित किया गया है वो लगभग 90 प्लस होने वाला है। अगर बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले अभ्यर्थियों का जो ज्वाइनिंग होगी वो 75 से लेकर 75 नंबर तक रहने वाला है। इसी तरह बात करें ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी कैटेगरी की जो ज्वाइनिंग होगी वो होगी 85 से लेकर 90 नंबर तक। इसी तरह एसटी कैटेगरी की अगर बात करें तो एसटी कैटेगरी वाले अभ्यर्थियों की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया निर्धारित की जाएगी वो लगभग 80 से लेकर 75 नंबर तक रहने वाली है। एसटी कैटेगरी वाले अभ्यर्थी की ज्वाइनिंग प्रक्रिया 70 से लेकर 75 नंबर तक रहने वाली है। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया निर्धारित की जाएगी वो इन्हीं नंबरों के बेस पर निर्धारित की जाएगी। जैसे ही काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी उसके बाद ज्वाइनिंग प्रक्रिया दी जाएगी। मतलब दोस्तों सबसे पहले काउंसलिंग होगी, उसके बाद ज्वाइनिंग प्रक्रिया का वितरण समारोह के माध्यम से किया।